आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे I have a dream के ऑब्जेक्टिव के बारे में, जो कि लिखा गया है Martin Luther King Junior के द्वारा। तो बिना वक्त गवाए चलिए शुरू करते हैं। तो I have a dream is a speech delivered by, I have a dream जो कि स्पीच है लिखा गया है किन के द्वारा? तो ऑप्शन आपके सामने चार है, doctor Zakir Hussain, Manohar Malgaonkar, Martin Luther King Junior, Pearl S Buck. तो इसका जो राइट आंसर है वो है C, Martin Luther King Junior. यह जो थे I have a dream के को लिखे थे। सेकेंड क्वेश्चन की हम लोग बात करते हैं, dash was a great orator and humanist. कौन बहुत अच्छे वक्ता थे और मानववादी थे? तो Martin Luther King Junior थे। इसका राइट आंसर टू का हो जाएगा ए। यह बहुत अच्छे इंसान थे, लोगों के प्रति सोचते थे, यानी अमेरिका में काले लोगों के नेता थे। क्वेश्चन नंबर थर्ड की हम लोग बात करते हैं। थर्ड क्वेश्चन में है the condition of the appalling was not changed, मतलब अपीलिंग या उस जगह पे वाज डाल सकते हैं। तो ऑप्शन की ओर बढ़ते हैं, मतलब वहाँ जो कंडीशन था, मतलब किसका कंडीशन बहुत ख़राब था? तो फर्स्ट ऑप्शन है नेग्रोज का, अमेरिकन्स का, यूरोपियंस का और नन का। तो यह जो राइट आंसर हो जाएगा आपका हो जाएगा A, A is the right answer. America में उस टाइम नेग्रोज की स्थिति बहुत ही कंडीशन ख़राब थी और नेग्रोज वहाँ के एक जाति को कहा जाता था जिसको काफ़ी अमेरिकन के द्वारा, यानी गोरे जो भी लोग होते थे, नेग्रोज को काला कहा जाता था और अमेरिकन जो होते गोरे होते थे। तो इसको डगर, डराया धमकाया जाता और इसको दबाया जाता था, इसीलिए इसकी स्थिति वहाँ जो थी ख़राब थी। क्वेश्चन नंबर हम लोग चार की बात करते हैं, Martin Luther belongs to, Martin Luther किस देश से थे? तो Martin Luther belong to America, USA से थे, चाइना से नहीं थे, इंडिया पाकिस्तान ये सब नहीं। What is the right answer of question number four? तो ए राइट आंसर है। चलिए क्वेश्चन नंबर हम लोग नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच की। Luther wanted nothing but the Negroes, Luther wanted nothing but the Negroes, मतलब नथिंग बट का ये मतलब नहीं है कि कुछ भी नहीं, या नथिंग बट मतलब एकदम कोई भी, if any condition, यदि कोई भी समझ कंडीशन हो तो हमें सिर्फ आज़ादी ही आज़ादी चाहिए। तो इसका जो राइट आंसर है वो है फ्रीडम। क्या राइट आंसर है बच्चों? Freedom. Luther wanted nothing but the the freedom for Negroes. Negroes के लिए सिर्फ आज़ादी ही आज़ादी चाहते थे, यानी दो बार आज़ादी ही आज़ादी के लिए नथिंग बट का प्रयोग किया जाता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात हम लोग करते हैं। Martin Luther says that the bank of justice for the Negroes has bankrupt. वहाँ जो बैंक का जो जस्टिस था, मतलब न्याय था, वो भी पूरा तरह दिवालिया हो चुका था। किसके लिए? नेग्रोज के लिए। मतलब नेग्रोज को वहाँ दबाया जाता था। जिस समय हम लोग एक कंट्री में अंग्रेज लोग राज करते उस समय हम हम ही लोगों को दबाया जाता। उसी तरह अमेरिका में ये भी वहाँ पे काफ़ी समस्याएं थी नेग्रोज के लिए। तो सिक्स का जो सही आंसर है वो है ए। क्वेश्चन नंबर हम लोग सेवन की बात करें, who says the black white should join their hands और their high mountain will be made low, made low. Gandhi ji, Alexander Pope, Luther King Junior, none. मतलब who says, किसने कहा था the black and white should join together hands और the high mountains will be made low. तो यह जो कहे थे हमारे लूथर किंग जूनियर, मतलब काले और गोरे साथ चलेंगे, मतलब इसी से related high mountain will be made low, ऊंचे पहाड़ों को भी हम छोटे बना देंगे। इनका कहना था, यानी एकता में ही बल है, ऐसा मानना था, सीधी सी बात कहे तो, जो कि हमारे इंडियंस पहले ही कह चुके हैं। तो ये इसका जो राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर सेवन का बी, लूथर किंग जूनियर ने कहा। कभी Martin Luther King Junior का नाम यहाँ पे शॉर्ट कर दिया गया है, तो आपके एग्जाम में ऐसा भी नाम रह सकता है, तो आप सही आंसर ही चुनेंगे। क्वेश्चन नंबर एट की हम लोग बात कर लेते हैं। Who delivered his speech in Washington DC in August. तो यहाँ पर जो मतलब वाशिंगटन में कौन सा इंसान जो है स्पीच डिलीवर्ड किया था, यानी भाषण दिया था, तो वो थे Martin Luther King Junior. मतलब उस टाइम जब इनकी लड़ाई चल रही थी, तो Martin Luther King Junior. तो आठ एट का राइट आंसर ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन की ओर हम लोग बात करते हैं। Who says, who says my childhood will not be जज by the colour of skin, कि मेरे बचपन को, sorry my children will not be जज by the colour of skin, कि मेरे बच्चे को स्किन के द्वारा जज नहीं करना चाहिए। मतलब सही भी कहा गया है कि, कि बच्चे तो भगवान का रूप होते हैं, और यहाँ वहाँ पे काला गोरा उस समय बहुत भेदभाव चलता था, बहुत सारी समस्याएं थी। या दूसरी बात हो गई, it is not easy to bloom the Negroes, वहाँ नेग्रोज के लिए ज़िंदगी जीना आसान नहीं था, बहुत ज़्यादा डिफिकल्टीज थी। और तीसरा लाइन आपका कहा गया है, there should be same right citizenship opportunities for them because they are also the children of the same God. और तीस, तीसरा जो लाइन कहा गया वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कहते हैं there should be same right, सबको समान अधिकार हो जाना चाहिए, सिटीजनशिप नागरिकता होनी चाहिए, और opportunities for them because they are also the children of the same God.
और सबको एक जैसा, हर एक बच्चे को एक जैसा देखना चाहिए, क्योंकि बच्चे भगवान का रूप होते हैं। तो यह सब बातों को किसने कहा, हु सेज? तो इन सब बातों को कहा है Martin Luther King Junior ने। वो अपने chapter I have a dream में कहे हैं, जो कि एक स्पीच है। याद रखना, I have a dream is a speech. Next question की ओर हम लोग बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन कहते हैं Negro did not get freedom and they were like the dash of America. तो स्लेव्स ऑफ अमेरिका, यह बहुत सिंपल क्वेश्चन है कि वो गुलामों के जैसा अमेरिका में रहते थे। क्वेश्चन नंबर बात कर, करते हैं अलेवन की। तो अलेवन में कहता है dash is a desert state of the USA but the but he wants to make it developed. मतलब डेसर्ट एक घाटी की तरह, मतलब बहुत ही पिछड़ा हुआ स्टेट कौन था पूरा, तो वहाँ अलबामा था। अलबामा जो कि अलबामा जो था, नेग्रोज समुदाय के लोग अलबामा में बहुत ज़्यादा रहते थे, इसलिए उस पर कोई भी ध्यान नहीं देता था। यहाँ जो राइट आंसर हो गया अलबामा, मिसिसिपी नहीं हो जाएगा, right answer Alabama. Question number next की बात करते हैं, who was in favour of non violent struggle, who was in favour of non violent struggle. इसमें से कौन ऐसा था जिसको मतलब सिगा नोया, डर्टी एल्सियस, Martin Luther King Junior, तीनों में से कौन ऐसे थे जो अहिंसा को नहीं चाहता था, मतलब सॉरी अहिंसा को चाहता था, मतलब कोई भी हिंसा ना हो, उस जगह पे मारपीट ना हो, एकदम सीधे सीधे आज़ादी मिल जाए। बहुत सारी समस्याएँ थी वहाँ पे और लड़ाई झगड़ा। जो Martin Luther King Junior जो थे वह एक गांधीवादी विचार के लोग थे और वह गांधी जी से बहुत प्रभावित थे Martin Luther King Junior, और उनका भी एकदम गांधी जैसा थिंकिंग था। तो यहाँ भी राइट आंसर कौन हो जाएगा, Martin Luther King Junior. वह चाहते थे कि नॉन वायलेंट स्ट्रगल हो। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन में चलते हैं। In I have a dream, I have a dream में लूथर सेज अबाउट, लूथर किसके बारे में कहते हैं? तो Negroes in South Africa, South Africa country के नेग्रोज के बारे में, Negroes in South India, South India के नेग्रोज के बारे में, और ऑप्शन बी है नेग्रोज इन अमेरिका, अमेरिका के नेग्रोज के बारे में। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा नेग्रोज इन अमेरिका। अमेरिका के बारे में बात करते थे because he belong to America and he described about America people. Next question की ओर बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, I have a dream has been repeated. I have a dream कितना बार इसको, इसको रिपीट किया गया है इनके चैप्टर में, इनके जो स्पीच है उसमें कितना बार ये I have a dream को बोले हैं। First option is two times, second is eight times, C is ten times and D is twenty times. तो what is the right answer, comment below.
तो इस क्वेश्चन को मैं छोड़ रहा हूँ, आप लोग इसका आंसर दीजिए, चैप्टर में देखिए कितना बढ़िया बोला गया है। क्वेश्चन नंबर 15 की हम लोग बात करते हैं। Dash is sweltering with the heat of injustice, मतलब कौन लोग जो थे sweltering with the heat of injustice, Texas, New York, Mississippi, none. इसका भी आप लोग आंसर को नीचे कमेंट बॉक्स में फिल करें। इसको आप लाइन पढ़िएगा तो इसका आंसर आपको मिल जाएगा। ऐसे मैं इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में दे दूंगा, तब तक आप लोग दो क्वेश्चन इसमें से बनाइए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं 16 में। Martin Luther was born in and dash, sorry and dash and died. कब जन्म लिए थे और कब मरे थे Martin Luther King Junior? तो ये जो जन्म लिए थे आप लोग का 1929 में। और देखिए जैसे ही आपको कुछ भी एक याद रखना है, जन्म कब लिए 1929 में, तो 1929 में जब जन्म लिए और डेथ हुआ था इनका 1968 में। तो now here is the right answer A. Question number 17 की हम लोग बात करें, Luther delivered his speech in Washington DC on August dash but received the Nobel Prize in 1964। यहाँ कहते हैं, इसको हिंदी में समझेंगे हम लोग। Luther delivered his speech in Washington DC. Washington DC में यह जो अपना है भाषण कब दिए थे, तो मतलब किस अगस्त में दिए थे, यहाँ पे मंथ क्लियर है, और अगस्त में कौन से डेट को दिए थे, but received the Nobel Prize in 1964, लेकिन 1964 में इनको उस भाषण के लिए नोबेल पुरस्कार दिया गया था। यह जो थे यह इनको दिए थे 28 अगस्त 1963 में। तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा C. What is the right answer? C. सोच के देखिए, 28 अगस्त 1963 और नोबेल प्राइज को 1964 में मिला था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करते हैं हम लोग। Question number 18, Martin Luther was a lover of non violence and we he followed. देखिए यह क्वेश्चन आ गया, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Martin Luther was a lover of non violence, अहिंसा के पुजारी थे, झगड़ा लड़ाई नहीं करते थे। ये भी गांधी जी की तरह थे। गांधी जी कहते थे एक गाल में मारा दूसरा भी, भी मार लो, as a like a same, ये भी वही थे, झगड़ा लड़ाई नहीं मानते थे। एंड ही फॉलोड, और किसको यह फॉलो करते थे? प्रेमी थे, नॉन वायलेंस के प्रेमी थे, अहिंसा के पुजारी थे, लवर थे, प्रेम करते थे, झगड़ा नहीं होना चाहिए। एंड ही फॉलोड, तो हमारे इंडियन महात्मा गांधी को फॉलो करते थे। दुनिया में कोई भी हो गांधी बाबा को भूलता नहीं है। जी जवाहरलाल नेहरू को नहीं, नरेंद्र मोदी को नहीं। देखिए नरेंद्र मोदी तो अभी आए, एग्जाम्पल में दे देगा, फेमस पॉपुलैरिटी ज़्यादा है, मार मत देना। राइट आंसर महात्मा गांधी, 18 का ए। क्वेश्चन नंबर 19 की हम लोग बात करते हैं। My children will not be judged by the colour but the character, by sorry the colour but by the character. Who said कि मेरा बच्चा रंग से नहीं अपने कैरेक्टर से जाना जाएगा।
किसने कहा? इसको भी लूथर किंग जूनियर ने कहा। तो राइट आंसर हो जाएगा सी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी की हम लोग बात करते हैं। Martin Luther's dream was seeing Alabama as a dash state free for racial distinction between the white and the black. कैसा वो चाहते थे? तो कंकाल चाहते थे, बिल्कुल नहीं, नॉन डेवलप्ड ऐसा हो ही नहीं सकता, बुरा नहीं, डेवलप्ड चाहते थे। या अपने स्टेट को फला फूला देखना चाहते थे, बहुत डेवलप हो, विकास भरा हो अपना उनका state, free for racial distinction between the white and black. और एक चीज़ वहाँ नहीं होना चाहिए था कि ब्लैक और वाइट में भेदभाव नहीं, या किसी से इनको वाइट से नफरत नहीं थी, सिर्फ वो चाहते थे हम लोग ब्लैक वाले को भी किसी से नफरत, मतलब उनको नफरत ना मिले और दोनों साथ में रहे, ये चाहते थे। ऐसा नहीं कि वाइट वाले इनसे नफरत करते थे तो ये वाइट वाले से नफरत बिल्कुल भी नहीं करते थे। तो इनका कैरेक्टर ही ऐसा था, अहिंसा के पुजारी थे। तो इस वीडियो को यहीं ख़त्म करते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को फोड़ डालो। धन्यवाद।